Jail से बाहर राम रहीम पर नेता क्यों मेहरबान? क्या राम रहीम का दरबार करेगा नेताओं का बेड़ा पार? बीजेपी नेताओं के बाद आप नेता भी राम रहीम की शरण में, क्या सामने आया आपका दोहरा चरित्र? रेप और हत्या का आरोपी राम रहीम सिंह पैरोल पर बाहर है और सत्संग कर रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं, एक के बाद एक हर पार्टी के जनप्रतिनिधि उससे मिलने जा रहे हैं, जो कि शायद ये भूल गए हैं कि कौन है राम रहीम और इसके गुनाह क्या है। क्या प्रदेश के मंत्रीगणों को इस मामले की गंभीरता का जरा भी आभास नहीं है? बीते गुरुवार को बीजेपी नेता विक्रम ठाकुर सिंह ने राम रहीम की शरण में हाजिरी लगाई, तो भला आम आदमी पार्टी नेता कैसे पीछे रह सकते थे? वो भी पहुंच गए राम रहीम के द्वार। और आपको बता दें, पंजाब सरकार के मंत्री फौजा सिंह सरारी का वीडियो सामने आया है, जिसमें वो डेरा सच्चा सौदा के आश्रम में पहुंचते दिखाई दे रहे हैं, जिसके बाद सोशल मीडिया पर उनका ये वीडियो खूब वायरल हो रहा है, जिसमें दिखाई दे रहा है कि पंजाब के कैबिनेट मंत्री फौजा सिंह सरारी फिरोजपुर जिले के डेरा सच्चा सौदा राम चर्चा घर में पहुंचे थे, जहां उन्हें सम्मानित भी किया गया। डेरा से जुड़े लोगों का कहना है कि कुछ परेशानी उन्हें बतानी थी तो वो उसे सुनने के लिए ही डेरा आए थे, किसी तरह का कोई स्पेशल प्रोग्राम नहीं रखा गया था। चलिए मान लेते हैं कि डेरा के लोगों के मुताबिक वो समस्याओं को सुनने आए थे, तो वो आश्रम के अंदर कैसे पहुंच गए? क्या फौजा सिंह को पता नहीं कि राम रहीम कौन है और वो किस मामले में दोषी है? आपको बता दें कि गुरमीत राम रहीम को ऐसे समय में पैरोल मिली है जब हरियाणा में पंचायत चुनाव हो रहे हैं, क्योंकि पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश के कई हिस्सों में राम रहीम के भक्त बड़ी संख्या में हैं। इससे राजनीतिक दलों को फायदा होने की पूरी संभावना जताई जा रही है। साथ ही ऑनलाइन सत्संग में सत्ताधारी दल और विपक्षी दलों के नेताओं का राम रहीम से आशीर्वाद लेना भी चुनावों से जोड़कर देखा जा रहा है। साथ ही कुछ लोगों की तरफ से पंचायत और आदमपुर उपचुनाव की निष्पक्षता पर भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं। आपको याद होगा कि बीते दिनों दिल्ली की महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने भी राम रहीम की पैरोल को लेकर हरियाणा सरकार पर तंज कसा था और हरियाणा के सी एम मनोहर लाल खट्टर से कई सवाल भी पूछे थे, लेकिन बावजूद इसके नेताओं ने राम रहीम की शरण में जाना नहीं छोड़ा और अपने आप को सबसे ईमानदार और भरोसेमंद पार्टी बताने वाली आम आदमी पार्टी के नेता ने भी राम रहीम के डेरे में जाकर ये साबित कर दिया कि जब बात सियासत की आएगी तो वो भी कहाँ पीछे है। इस पूरे मामले में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।